एलो फ्रेंट्स वेलकम टो नॉलेज केमपस यह हमारा ऑप्रेटिंग सिस्टम का एड वीडियो है इस वीडियो हम देखेंगे प्रोसेस एस्टेट डियाग्राम में हम एक्चोली रिप्रेजेंट क्या करते हैं कि प्रोसेस हमारा जब एक्जिकुट होता है तो वह प्रोसेस एस्टेट डियाग्राम सबसे पहले जो एस्टेट आता है वह एस्टेट होता है इस एस्टेट में कोई भी प्रोसेस कब होता है जब हमारा प्रोसेस अंडर क्रियेशन होता है ठीक है निव एस्टेट में हमारा प्रोसेस अभी क्रियेट नहीं हो रहता है अभी क् प्रोसेस देन वो क्या हो जाता है दूसरी एस्टेट में आजाता है और दूसरी एस्टेट को क्या बोलते हैं रेडी एस्टेट तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, new state में पहले अभी process create नहीं हो था, under creation था, and जैसे ही process create हो गया, यहाँ पर लिख दीजे created, process हमारा create हो गया, and create होते ही process हमारा कहा आ गया, रेडिय स्टेट में, अब रेडिय स्टेट में process create हो गया, and process ready है कि आप उसको execute करो, उसको CPU allocate करो, लेकिन process को अभी CPU allocate नहीं हुआ है, process हमारा रेडिय स्टेट में ही है, जैसे ही किसी भी process को आप CPU allocate करोगे, then वो क्या होगा, वो एक दूसरे state में चला जाएगा, and उस दूसरे state का नाम क्या होगा, run state, क्या होगा state का नाम, run, and ready state, ready state से जैसे किसी process को schedule किया, schedule किया, it means क्या, उसको CPU schedule किया, CPU allocate किया, तो जैसे उसको CPU schedule किया, तो process हमारा कहां चला गया, ready state में, running state में, ready state में था process को schedule किया, and process हमारा चला गया, running state में, अब process कहां है, running state में, it means उस process के पास क्या है, CPU है, CPU पर उस process में जो भी काम करना होगा, जो भी arithmetic and logical operations को perform करना होगा, वो अपना वहाँ पर operation perform कर रहा है, ठीक है, अब suppose किजिए, कि process हमारा running state में है, अपना arithmetic and logical operation perform कर रहा है, and बीच में, उसको, कोई input, output device से कोई operation perform करना है, उस program, process है, and process में कोई एक ऐसा instruction है, जो instruction में ये लिखा हुआ है, कि उसको, कोई input, output device चाहिए, then क्या होगा, process हमारा running state से, हट कर, एक दूसरी state में आ जाएगा, उस state को क्या बोलेंगे, block state, या weight state, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे, block state बोलिए, या weight, weight state बोलते है, and weight state में, कोई भी process running state में था, running state से weight या, block state में कब जाता है, जब उस process को, input, output device की requirement परती है, it means input, output request, कोई भी process जब input, output device के लिए, जब वो request करेगा, then क्या होगा, वो running state से, block state में आ जाएगा, and जब तक वो कोई process block state में आ है, उतने time में, कोई डूसरा process, ready state से, CPU में आ जाएगा, and जो पहला process जो block state में आ गया था, ऑपना block state में जो भी उसको input, output device से, जो भी अपना काम करेगा, and then उसको आगे जो further जो अपनी processing करनी होगी, यहाँ से वो कहा जाएगा, ready state में, यहाँ से वो running state में नहीं जाएगा, यहां पर किह होगा उसका आयो कम्लीशन इन्पुट ऑट्पुट नोगाॉर Indies क्यों इन्पुटरोट में चाहलत यहां वह कमगस्थ होग्या तो現在 वो कहां जाएगा completion होने के बाद radio state में जाएगा and radio state में से फिर वो अगर उसको फिर से अगर CPU के कोई जुरुवत है तो वो अपना CPU पर कोई अपना काम करेगा and then अब उसको ऐसा मालने जाएसा situation आ गया कि उसको CPU से जो भी काम करना था वो CPU का काम भी complete हो गया and उसको input-output device का जो भी requirement हो भी complete हो गया then उसके बाद process हमारा एक दिस्रे एस्टेट में जाता है उसको बोलते हैं terminate state क्या बोलते हैं terminate state कि इट मींज हमारा process का completion हो गया process को जो भी काम करना था वो process क्या होगा complete हो गया अब process को कोई काम नहीं करना है and CPU अब यह चीज एक और आपको दिखना है कि यह जो भी state है वो किस-किस memory में होता है जैसे जो new state होता है वो हमारा का होता है secondary memory में ready state का होता है main memory main memory बोले तो RAM running state भी आपका का होता है main memory में होता है and आपका यह जो block state होता है यह भी आपका main memory में होता है यह चीज बहुत स्टेट होते हैं वो किस मेमरी में होते हैं बार बार आप से कोशन पुझा जाता है कि रेडिया स्टेट किस मेमरी में होता है रेडिया स्टेट किस मेमरी में होता है एंड वेट वेट एस्टेट या ब्लॉक एस्टेट किस मेमरी में होता है एंड रनिंग एस्टेट में एक से ज्यादा प्रोसेस रह सकते हैं इसमें कितने प्रोसेस रह सकते हैं मैंनी ठीक है एक टाइम में रेडी एस्टेट में एक से ज्यादा प्रोसेस रह सकते हैं एन रनिंग स्टेट में क्या होगा वनली वन वन एक टाइम एक बार में रनिंग स्टेट में एक ही प्रोसेस होगा जैसे सपोच किजिए कि आपका रेडिय स्टेट में तीन प्रोसेस है पीवन पीए फ्र SE पीए प्रोसेस आता है पीटू जिसकी प्रैयोरिटी पीवन प्रोसेस से ज़्यादा है ठीक है जैसे आपके पास एक हाईयर प्रियोरिटी का प्रोसेस आता है जिसकी प्रियोरिटी वैसे प्रोसेस से ज़्यादा है जो प्रोसेस के पास हमारा CPU है तो हम उस सिच्वेशन नहीं क्या करते हैं लोर प्राइरिटी वाले प्रोसेस के से जो हमारा रेनिंग इस्टेट में उसको क्या कर देंगे हम बेज़ देंगे रेडिय इस्टेट में यहां पर हमारा जो पहले पीवन था पर पहले पीवन था उस पीवन को हम लोग प्या किये हैं यहां से र्रैणिंग स्टेट साथा करकर रेडिय इस बेज देंगे and CPU अब किसको schedule कर देंगे P2 को क्योंकि P2 की priority क्या है P1 से जादा है इसलिए P1 process को जो running statement था उसको हटा कर हमने radius state में base दिया and radius state में जो P2 जिसका higher priority था उसको हटा कर running state से हमने radius state से हटा कर हमने running state मिला दिया तो ये कब होता है जब हमारा priority CP scheduling algorithm priority based है या एक round rowing CP scheduling भी होता है जिसमें क्या होता है कि एक हमारा fix time period होता है and उस fix time period के बाद हम कोई प्रोसेस हो वह execute हो रहा है running state में उस fix time period के बाद हम क्या करते हैं उस process को running state से अठाकर radius state में बहुत भेज देते हैं तो या तो आपका time quantum हो time quantum या कोई higher priority का process आपका running state ready state में आ जाए then हम क्या करेंगे उस process को lower priority वाले process को running state से अठाकर radius state में बेज देंगे and आपका जो यह block state होता है इसमें भी many process रह सकता है एक time में एक से जादा process रह सकता है अब रेडिया state में भी many process रहेगा and weight या block state में many process रहेगा एक time में रह सकता है and running state में एक time में एक ही process रहेगा अब रेडिया state में एक time में कितना process रहेगा यह depend करता है कि आपका जो man memory है वो कितने size का है कितना बड़ा है जितना ज्यादा बड़ा होगा उतना ज्यादा रेडिया state में आपका process रहेगा चले तो अब तक हमने जितना state देखा उसे state के बारे में कुछ points note कर लेते हैं जोभी तक हमने पढ़ा है निव state new state हमारा सबसे पहला state होता है and उस state के बारे में किया मैंने लिखा when the process is under creation then we said that process is in new state जब हमारा process under creation अभी प्रोसेस का पहला स्टेट का उन्साइट क्यूंकि कोई भी प्रोसेस बिना क्रियेट की एक्जीट होगा नी सबसे पहले प्रोसेस को क्रियेट करना होगा एंड्य जब तक प्रोसेस प्रोसेस की स्टेट में ये स्टेट में जैसे प्रोसेस मरा क्रता है अपना प्रोसेस क्या करता विट करता है आसाइन तू प्रोसेसर हमाराप प्रोलसेसर क्ये कर रहा है वेट कर रहा है उसे प्रोलसेसर एसाइन क्या जा यह लेवख सेठें यह त इस्टेट अंग गैश्rades नमारा ConsumerOf सकते हैं रेडिया स्क्मों सकते हैं उसमें किसी एक प्रोसेस को रेडिया स्टेट से हटा-कर निकाल कर किसमें ले जाएंगे गिनिया एंगे from the group of many process from the group of many process जो मरेडिया स्टेट में बहुत सारे process का जो group है in ready state one of the process is selected and assigned to the प्रोसेसर जो बहुत सारे प्रोसेस का हमारा जो ग्रूप है रेडियस्टेट में उसमें से हम क्या करेंगे किसी एक प्रोसेस को उठाएंगे चले करेंगे एंड उसे क्या करेंगे प्रोसेसर एसाइन करेंगे देन हमारा जो प्रोसेस क्या होगा रेडियस्टेट से कहा चला जाएगा running state में when the process is being executed then the process will be in running state जब हमारा process execute होते रहता है चलते रहता है जो भी उसको अर्थमेटिकल लोजिकल उप्रेशन जो करना होते रहता है करते रहता है देन हम क्या बोलते हैं हमारा process किसे state में running state में only one process can be in running state at a time है किसी एक time में running state में कितने process हो सकते है एक ही ओ सकता यह कि violate state में running state में एक time में एक ही process होगा waiting state waiting state में process हमारा कब होता है when the process is waiting for some event to occur कुछ event के अकर होने के लिए जब हमारा कोई प्रोसेस वेट करता रहता है और वह कौन सा event होता है such as input-output request और wait for sub process termination sub process क्या होता है कभी कभी कोई process जब execute होता है then उस process का भी एक कोई दूसरा process child process होता है पहले वो तो हमारा जो भी प्रोसेस है वो वेटिंग स्टेट में कब होता है जब वो वेट करते रहता है कि उसका सब प्रोसेस या चाल्ड प्रोसेस टर्मिनेट हो वह पहले कंप्लीट हो या जो उस प्रोसेस ने सब्सक में इंपपड पुट रिक्वैस के लिए इंपट उथियो इन उसको इन पूरपुट डिवाइस इलोकेट हो गया तो इन पूरपुट डिवाईस पर जो भी वो उसको अपना वप्रैशन परफॉर्म करना होगा जबताको वो इन पूरप्रोसे पर ते रहता तो नि वह हो किसे state में होता है waiting state में It means input-output device पर कोई प्रोसेस अपना operation perform कर रहा हो तो वेटिंग state में होगा या अपने किसी सब process के termination का वेट कर रहा है तो किसे state में होगा वेटिंग state में and waiting state में एक से ज्यादा process एक टाइम हो सकते हैं more than one process can be in waiting state waiting state में एक से ज्यादा number of process हो सकते हैं and last state आता है हमारा terminate when the process has finished all is execution जितना भी उसका execution है वो अगर process complete कर लिया है then हमार process किसे state में move कर जाएगा terminate state final state में move कर जाएगा and उसके बाद हो क्या होगा memory से बाहर चला जाएगा तो इस वीन में इतना ही हमने एस वीन में देखा कि process state diagram में कौन-कौन उस state होते हैं अगले वीडिओ में हम इसी को continue रखेंगे and और देखेंगे कि process state diagram में और भी नो यह दो state है तो उसको देखते हैं अगले वीडियो में अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें एंड इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें थांक्यों फूर वाचिंग